हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज हम आपका जो एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, पुस्तक व लेखक, ठीक है, क्या है पुस्तक व लेखक, उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप पचास क्वेश्चन आज हम आपको करवाने वाले हैं, तो क्लास को अंत तक जरूर देखना, ठीक है। पचास क्वेश्चन ये आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तेईस अगस्त को पूछा गया था, चौबीस को भी पूछा गया था और पच्चीस को भी, दोनों शिफ्टों में एक से दो क्वेश्चन देखने को मिले थे, ठीक है। तो आज का आपका पहला क्वेश्चन है, Hema Malini beyond the dream girl पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है राम कमल मुखर्जी। कौन है? राम कमल मुखर्जी, ऑप्शन बी हो जाएगा आपका सही आंसर। चलो अगला क्वेश्चन है आपके लिए, लिंकन इन द बार्डो पुस्तक के लेखक कौन थे या कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका जॉर्ज सैंडर्स। क्या हो जाएगा? जॉर्ज सैंडर्स, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, the secret diary of Kasturba पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस जो ये पुस्तक है इसके लेखक है, ऑप्शन हो जाएगा आपका नीलिमा दालमिया अध्याय। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा इसका आंसर सही। तो आपको इनको सभी को याद करते हुए चलना है क्योंकि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है बहुत ही ज़्यादा। निम्नलिखित में से कौन सा डिजाइन कॉमेडी का लेखक है? तो कॉमेडी नहीं, डिवाइन, डिवाइन कॉमेडी, क्या नाम है? डिवाइन कॉमेडी का लेखक है, कौन है? तो ऑप्शन निकलेगा आपका दाते। कौन है? दाते है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, Narendra Modi the making of a legend पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं, तो ये क्वेश्चन आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसका आंसर है आपका विंदेश्वर पाठक, ऑप्शन बी हो जाएगा विंदेश्वर पाठक, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम पुस्तक का लेखक है? तो इसका आंसर निकलेगा स्टीफन हॉकिंग, ऑप्शन ए हो जाएगा स्टीफन हॉकिंग, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हम लोग, किस लेखक ने ए किस लेखक ने ए सुटेबल बॉय लिखा जो अंग्रेजी भाषा में एकल खंड में प्रकाशित सबसे लंबे उपन्यासों में से एक के रूप में प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर निकलेगा आपका ऑप्शन क्या निकल जाएगा? विक्रम सेठ। क्या हो जाएगा? विक्रम सेठ हो जाएगा, ऑप्शन डी, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग, ठिठुरता हुआ गणतंत्र के लेखक कौन थे हैं, कौन है? तो इसका आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हरिशंकर परसाई, ठीक है। आगे चलते हैं, राखी की चुनौती किसके द्वारा रचित है? तो जो राखी की चुनौती है ये ऑप्शन ए हो जाएगा सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा रचित है। इनके द्वारा ही झांसी की रानी एक रचना है, वो भी इन्हीं के द्वारा रचित है, ठीक है, झांसी की रानी। तो आपको जो एक्स्ट्रा पॉइंट है ये भी याद रखना है, ये आपका क्वेश्चन में आ सकता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनता है ये भी।
ज्ञानेश्वरी पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ज्ञानेश्वरी पुस्तक है ये लिखी गई है, इसका आंसर हो जाएगा ज्ञानदेव के द्वारा। अब ज्ञानेश्वरी जो पुस्तक है ये ज्ञानदेव द्वारा लिखी गई है, तो आपको याद रखना है। चलो आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस लेखक ने हुमायूं नामा लिखा है? तो किस लेखक ने लिखा है? तो इसका आपका क्या हो जाएगा, गुलबदन बेगम ने। हुमायूं नामा गुलबदन बेगम ने लिखा है। आंसर याद रखना है आपको। पुस्तक अठारह सौ सत्तावन ऐतिहासिक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक की बात की जाए तो ऑप्शन इसका निकलेगा बी, सुरेंद्र नाथ सेन। ऑप्शन बी हो जाएगा सुरेंद्र नाथ सेन। ठीक है, चलो यहाँ तक सभी को क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है आपके लिए इंपॉर्टेंट, अनहैप्पी इंडिया का लेखक था, जो अनहैप्पी इंडिया का लेखक कौन था बताओ? तो लाला लाजपत राय, ऑप्शन ए हो जाएगा लाला लाजपत राय था। ठीक है, चलो आगे आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, पंचशती गाल्पो पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है आपका क्या हो जाएगा, अतीन बंदो उपाध्याय। ठीक है, अतीन बंदोपाध्याय। आगे अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से द राइट ऑफ मैन पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक है, ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, थॉमस पेन। क्या कौन है? थॉमस पेन है। ऑप्शन डी आपका एकदम राइट आंसर निकलेगा। ठीक है, चलो आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, सिटीजन एंड सोसाइटी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो अगर इसके आंसर की बात की जाए तो हामिद अंसारी है, ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, तो सभी लोग कमेंट करना आपको कि आपके जो एग्जाम है इसमें से क्वेश्चन आए या नहीं आए एग्जाम होने के बाद। ठीक है, मेरा संगीत मेरा जीवन पुस्तक किसकी आत्मकथा है? तो ये आत्मकथा है पंडित रविशंकर की। ऑप्शन सी आपको राइट आंसर निकलेगा। तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। चलो आगे चलते हैं हम लोग। कम कमोडिटीज एंड कैपेबिलिटीज के लेखक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अमर्त्य सेन। ऑप्शन ए एकदम राइट आंसर निकलेगा। चलो अगला क्वेश्चन है आपके लिए, अजीत शांति सत्तव के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है नंदी सेना। कौन है? नंदी सेना। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। और अगला क्वेश्चन है आपके लिए इंपॉर्टेंट, एन बायोग्राफिक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये बायोग्राफिक पुस्तक लिखी है जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन बी हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू जी ने। तो हम थोड़ी क्लास फास्ट चलाए हैं क्योंकि आपका एग्जाम है, तो एग्जाम के लिए हम ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लेके आए हैं और आपको ये क्वेश्चन बस एक बार नज़र से निकालना है क्योंकि आपने पहले पढ़ रखे होंगे सभी क्वेश्चन। अष्टाध्यायी पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है, इसका आंसर हो जाएगा आपका पाणिनि, पाणिनि ऑप्शन, ऑप्शन बी हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए इंपॉर्टेंट, आनंदमठ पुस्तक किसने लिखी है? आनंदमठ पुस्तक लिखी है बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, द व्हाइट टाइगर पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका हो जाएगा अरविंद डिंगा ने, ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, The algebra of infinite justice नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है अरुंधति रॉय, ऑप्शन सी हो जाएगा, अरुंधति रॉय ने लिखी है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, साहेब बीवी गुलाम पुस्तक लिखे लिखे लेखक कौन है? तो इसके लेखक की बात करें तो ये लिखी है आपके अमित विमल मित्रा, ऑप्शन डी हो जाएगा, विमल मित्रा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, a tale of two cities पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है ऑप्शन ए हो जाएगा इसका चार्ल्स डिकेंस। क्या हो जाएगा? चार्ल्स डिकेंस हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। चलो आगे चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक वी एस नायपाल द्वारा लिखी गई है? तो कौन सी पुस्तक लिखी गई है? तो ऑप्शन आपका निकलेगा ऑप्शन डी, जो ये आपको दिखाया कि एक स्वतंत्रता राज्य में अंधेरे का क्षेत्र और एल डोराडो का नुकसान, ये सभी लिखी गई है इनके द्वारा। बिहार का प्रेमचंद किसे कहा जाता है? तो बिहार का प्रेमचंद कहा जाता है अनूप लाल मंडल को। किसको? अनूप लाल मंडल, ऑप्शन सी हो जाएगा। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। द फकीर ऑफ जंगिया का लेखक कौन है? तो इसके लेखक की बात की जाए तो ऑप्शन ए हो जाएगा देव जियो। क्या हो जाएगा? देव जियो, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। चलो अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, इंग्लैंड का भारत पर इन के लेखक कौन थे? तो इसका आपका आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय, ऑप्शन सी एकदम राइट आंसर होगा। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, one hundred years of solitude किसने लिखी है? तो ये लिखी है, ऑप्शन हो जाएगा इसका गेल Gabriel Garcia Marquez, option A एकदम राइट आंसर निकलेगा, ठीक है। आप अच्छी तरह से आंसर पढ़ सकते हो। द गोल्डन नोटबुक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं डोरिस लेसिंग, ऑप्शन ए हो जाएगा। The complete adventure of Feluda के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है सत्यजीत ये, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। इंपॉर्टेंट अगला क्वेश्चन है आपके लिए, अन अनटचेबल के लेखक कौन है? तो इसके लेखक का आंसर हो जाएगा आपका मुल्क राज आनंद, ऑप्शन ए हो जाएगा मुल्क राज आनंद। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वाई नॉट मी के लेखक कौन है? तो इसका आपका आंसर हो जाएगा वाई नॉट मी के लेखक कौन है? तो इसका आपका एकदम राइट आंसर हो जाएगा चेतन भगत। कौन है? चेतन भगत, ऑप्शन ए हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन है आपके लिए, Haroun and the sea of stories के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है ऑप्शन ए हो जाएगा सलमान रुश्दी। कौन है? सलमान रुश्दी है, ठीक है, ऑप्शन ए।
अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया ऑफ, ऑफ द गांधी के लेखक कौन है? इंडिया ऑफ द जो गांधी के लेखक की बात की जाए तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा रामचंद्र गुहा, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, माई स्टोरी के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है कमला दास, ऑप्शन सी हो जाएगा कम-, कमला दास, ठीक है। चालीस नंबर क्वेश्चन है, द शैडो लाइंस के लेखक कौन है? तो इसका आपका आंसर क्या हो जाएगा? अमिताभ घोष हो जाएगा, अमिताभ घोष हो जाएगा, ठीक है। अगला वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, इम्पर-, इम्परफेक्ट किसकी आत्मकथा है? इम्परफेक्ट किसकी आत्मकथा है बताओ? तो ये हो जाएगा ऑप्शन किस, कौन सा? संजय मा-, मांजरेकर, ऑप्शन डी हो जाएगा, संजय मांजरेकर की है रचना। विश्व प्रसिद्ध हैरी पॉटर श्रृंखला के लेखक कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा चांस है आने के, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा जे के राउलिंग, ऑप्शन बी हो जाएगा। The God of small things के लेखक कौन है? तो इसका आपका सही आंसर निकल जाएगा अरुंधति रॉय, ऑप्शन ए हो जाएगा अरुंधति रॉय, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, लज्जा किसके द्वारा लिखी गई है? तो जो लज्जा है ये लिखी गई है तस्लीमा नसरीन के द्वारा। प्लेइंग इट माय वे किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? तो ये है ऑप्शन सी हो जाएगा सचिन तेंदुलकर की, ऑप्शन सी हो जाएगा। डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक की बात की जाए तो आपका ऑप्शन जवाहरलाल नेहरू यानी ऑप्शन डी होगा सही आंसर, ठीक है। Discovery of India. K L God's own country पुस्तक के लेखक कौन है? के एल गोड्स ओन कंट्री के लेखक के पुस्तक कौन है बताओ, पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आपका आंसर निकलेगा शशि थरूर, ऑप्शन ए हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन आपके लिए, ओलिवर ट्विस्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा चार्ल्स डिकेंस, ऑप्शन बी हो जाएगा। चलो आगे चलते हैं हम लोग। An era of darkness the British empire in India के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है शशि थरूर, ऑप्शन ए। आज का अंतिम और लास्ट क्वेश्चन है जो कि इंपॉर्टेंट है, ट्रू स्टेटस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका हो जाएगा चेतन भगत है। तो ये आपके पचास क्वेश्चन हो गए, तो पचास क्वेश्चन हमने करवा दिए हैं, ठीक है। आपको बताना कि आपको जो क्वेश्चन है वो कैसे लगे हैं, हमारी वीडियो कैसी लगी है। अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो आप हमारा जो टेलीग्राम चैनल है इसकी PDF के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाना है सभी को।
टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, तो वहाँ से आपको ज्वाइन हो जाना है और आपको PDF ले लेनी है और एक बार इसका रिवीजन करके जाना है इकतीस तारीख से पहले, ठीक है। यानी एग्जाम से पहले ज़रूर एक बार इसको देख के जाना है, क्योंकि ये क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इससे मैं हमें कहता हूँ आपको एक से दो क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेंगे इस क्लास से, ठीक है। इसमें जो भी हमारे पुस्तक व लेखक थे हमने सभी लेके आ गए हैं आज की क्लास में। तो नेक्स्ट क्लास बहुत जल्द आएगी आपके लिए, दिवस की आने वाली है नेक्स्ट क्लास किसके लिए, दिवस के लिए। तो वो क्लास भी आपके लिए बहुत ही, जो राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय दिवस हैं वो हम लाने वाले हैं। तो अगर उसका तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।